हेलो दोस्तों, अगर आज आपने ये video पूरी देख ली तो आपको vernier कैलिपर से रीडिंग लेने में कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। ये हमारा vernier calipers है। चलिए जूम करके देखते हैं इसमें कोई ज़ीरो एरर है या नहीं। जूम करके जब हम इसको देख रहे हैं तो ये देखिए इसमें vernier स्केल का जो ज़ीरो है वो मेन स्केल के ज़ीरो के साथ हेड to हेड कोइंसाइड कर रहा है, इसीलिए हमारे vernier calipers में कोई ज़ीरो एरर नहीं है। आइए अब इससे हम क्यूब की एक साइड की लेंथ निकालते हैं। कैसे निकालते हैं? क्यूब को हमने vernier calipers के दोनों जॉज के बीच बीच में लगा लिया है। इसके बाद जूम करके हम इसकी रीडिंग देखेंगे। ये देखिए, अब आपको बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले हम देखेंगे vernier स्केल के ज़ीरो के जस्ट पहले मेन स्केल में क्या रीडिंग है। तो ये vernier स्केल का ज़ीरो है, इससे जस्ट पहले मेन स्केल में क्या रीडिंग है वो है, ये देखिए मेन स्केल में हमें ये वाला मार्क दिखाई दे रहा है vernier स्केल के ज़ीरो के जस्ट पहले, तो ये है 1.9 सेंटीमीटर। तो हम लिखेंगे main scale reading is 1.9 centimetre. क्यों? क्योंकि vernier स्केल के ज़ीरो के जस्ट पहले हमें मेन स्केल में यही रीडिंग दिखाई दे रही है 1.9 सेंटीमीटर। तो हमारी मेन स्केल रीडिंग हो गई 1.9 सेंटीमीटर। इसके बाद हमें क्या देखना है? इसके बाद हमें देखना है vernier स्केल डिवीजन कोइंसाइडिंग। अब vernier स्केल का कौन सा मार्क कोइंसाइड कर रहा है वो हम देखेंगे मेन स्केल के साथ। इसमें देखिए
बेटा आगे बढ़ने से पहले चैनल सब्सक्राइब कर लो।
ये ज़ीरो है vernier स्केल का, इसके बाद ये वन है, ये टू है और ये थ्री है। थ्री बिल्कुल ही कोइंसाइड कर रहा है। देखिए थ्री वाला जो मार्क है वो कोइंसाइड कर रहा है, फिर फोर्थ, फिर हट गया, फिफ्थ हट गया, सिक्स्थ हट गया, सेवन्थ हट गया, फिर सारे हट गए। ये हमारा जो थर्ड वाला मार्क है ये हमारा कोइंसाइड कर रहा है बिल्कुल मेन स्केल के मार्क के साथ। तो हमारी vernier scale division coinciding is three.
तो हम ये दोनों readings नोट कर लेंगे और इसके बाद चलते हैं calculation की तरफ। हमारी मेन स्केल रीडिंग है जिसे हम कैपिटल एन एम से डिनोट करते हैं, वो है 1.9 सेंटीमीटर। हमारा vernier स्केल डिवीजन कोइंसाइडिंग जिसे हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं वो है थर्ड डिवीजन। अब हमारी vernier स्केल रीडिंग आएगी। Vernier scale reading is equal to N into least count, जिसे vernier कांस्टेंट भी कहते हैं, जो कि हमारा है three into point zero one centimetre, जो कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री सेंटीमीटर हो गया। अब हमारी साइड ऑफ स्क्वायर ये हो जाएगी main scale reading plus Y vernier scale reading, जो कि हो जाएगी 1.9 प्लस 0.03, जो कि 1.93 सेंटीमीटर। इसी तरीके से आप तीन अलग-अलग पोजीशंस पे रीडिंग निकाल लीजिए और उन तीनों का आप एवरेज ले लीजिए, वही आपका स्क्वायर की साइड का लेंथ हो जाएगा। इसी तरीके से पीछे वाले जॉस से आप किसी भी ऑब्जेक्ट का इनर diameter निकाल सकते हैं, इस तरीके से फंसा करके, ये देखिए इस तरीके से। और इसके पीछे एक स्ट्रिप होती है, ये देखिए यहाँ पे स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप से इसका डेप्थ भी निकाल सकते हैं।